आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे आस्क योर क्वेश्चन सीरीज के क्वेश्चन नंबर 48 की। आज का प्रश्न है अलीनी राजेश जी का। इनका क्वेश्चन है how much amount angel broking at listing. तो लिस्टिंग प्राइस क्या होगा ANGEL BROKING का, ये इनका प्रश्न है। हम इसको दो तरह से आंसर करेंगे। अभी GREY MARKET प्रीमियम क्या चल रही है, क्या एक्सपेक्टेड है, और प्राइस होने के बाद में इस रेंज में हम देख रहे हैं ANGEL BROKING को कल कारोबार करते हुए, और उसका रीजन क्या है, इसको लॉन्ग टर्म में क्या कर सकते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर करने की चलिए शुरुआत करते हैं। बेसिक इन्फो। तो अगर मार्केट कैप देखी जाए 306 का भाव पे लिस्टिंग होगा, उसका जो आईपीओ का प्राइस है वो 306 है, तो उसके बेसिस पर मार्केट कैप है करीब करीब 2000 करोड़। तो एक स्मॉल कैप कंपनी है। अगर आपका पोर्टफोलियो 1 लाख का है तो मैक्सिमम आपको 5000 का इसमें पोर्टफोलियो में रखना चाहिए, तो 5% मैक्सिमम आप इसमें एलोकेट रख सकते हैं लॉन्ग टर्म। लिस्टिंग गेन कर लीजिए अपना जितना होगा, अगर हो सकता है कुछ लिस्टिंग गेन। अब फर्स्ट इंफॉर्मेशन, जैसे ये सर्विस है प्रोवाइड करती है तो large customer, large high end customers के लिए तो अच्छी बात है, क्योंकि उनको पर्सनलाइज सर्विस चाहिए, उनको अपना पोर्टफोलियो में कभी डेप्ट में ज़्यादा करना होता है काम, कभी गोल्ड में ज़्यादा करना होता है काम, कभी फ्यूचर एंड ऑप्शन में ज़्यादा करना होता है, तो वो उनको उस तरह की कस्टमाइज सर्विस प्रोवाइड करते हैं। बट इंडिया में उसका बिजनेस काफ़ी कम है, हमारे पास इतने ज़्यादा हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल नहीं है जो आपको इस सर्विस के लिए सर्वाइव कर सकते। तो ज़्यादातर बिजनेस जो होता है वो रिटेल पब्लिक से होता है और उनको ये कस्टमाइज सर्विस नहीं चाहिए जिसके लिए उनको एक्स्ट्रा फीस पे करना। वो लोग क्या चाहते हैं, वो लोग चाहते हैं लो कॉस्ट ब्रोकेज। फाइव पैसा डॉट कॉम हो गया, ज़ीरोधा हो गया, उसके साथ में आपका अपस्टॉक हो गया, तो ये सारे लो कॉस्ट ब्रोकेज प्रोवाइडर हैं। 20 रुपए के रेट में आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट करते हैं। आप आराम से अपना रिसर्च खुद कर सकते हैं, अभी सब कुछ अवेलेबल है और आपको ये सब पेड सर्विस पेड करने की जरूरत नहीं। तो scope for full broking service का अभी थोड़ा सा रिड्यूस होता जा रहा है इंडिया में। अगर देखें, पहले जब आईसीआईसीआई डायरेक्ट में काम किया था तो बहुत अच्छा स्कोप था उस टाइम पे, जब सारे के सारे डीमेटलाइजेशन हुए, स्टॉक पेपर फॉर्म से डीमेट फॉर्म में आने लगे थे, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, तो त-, उसके बाद से अभी कम डिमांड में है। Please consult your financial adviser. तो लो कॉस्ट ब्रोकेज आने के बाद में इनके मार्जिन के ऊपर बहुत प्रेशर आ रहा है, चाहे आप ANGEL BROKING की बात कर लें, चाहे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की बात कर लें, सबके ऊपर मार्जिन के ऊपर। तो चार्ट में दिखाते हैं, देखिए आप खुद समझिए, आईसीआईसीआई सिक्योरिटी की लिस्टिंग अप्रैल 2018 में हुई थी। अभी हम यहां से 2 साल का टाइम स्पेंड कर चुके हैं, 2 साल से ज्यादा का, करीब करीब 2.5 साल हो चुका है, और अब तक अगर अपने ढाई साल में एक लाख रुपए की फिक्स डिपॉजिट की होती तो अप्रोक्सीमेटली आपका एक लाख की जगह पर एक लाख करीब करीब सोलह हजार के आसपास हो गया होता। और अगर आपने आईसीआईसीआई सिक्योरिटी में डाला है तो आपको फ्लैट है एक लाख का। तो आप समझने की कोशिश कीजिए हम क्या बताना चाह रहे हैं। और देखिए जब पैनिक सिचुएशन होती है, मार्केट जब क्रैश हुआ था तो इसका प्राइस 517 से गिरकर 211 रह गया था, कोई खरीदने वाला नहीं था उस टाइम पे वहां पर इसको। ये बात आपको समझने की जरूरत है यहाँ पर। यही हम आपको बता रहे हैं कि ये बिजनेस जिसमें आप इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं वो फ्यूचर ग्रोथ के लिए अच्छा बिजनेस, आपको ये चीज समझनी है। अगर आपको बात अच्छी लगती है ठीक बात है। हमें मालूम है हमने जब पिछला वीडियो डाला था तो कुछ लोगों को थोड़ी फीलिंग हर्ट हुई होगी, क्योंकि कुछ यूट्यूब चैनल्स पर इसकी बहुत तारीफ की गई थी और बोला गया था बम विस्फोट करेगा। काफ़ी हम नाम नहीं लेना चाहते हैं, काफ़ी लोगों ने इसको बहुत अच्छे से रिकमेंड किया था, पर हमारे चैनल पर हमने पहले से बताया था इसको आपको अवॉइड कीजिए, क्योंकि हम स्टॉक मार्केट में पिछले तीस सालों से, दो जनरेशन हमारी स्टॉक मार्केट में काम कर रही है, तो हमें पूरा मालूम है किस तरह का बिजनेस आपको आगे प्रॉफिटेबल रहेगा, किस तरह का नहीं। हमने इसको स्ट्रेट अवे नो बोला था, आप हमारे जो देख सकते हैं। अब यहीं पे अगर सुपर ट्रेंड का इंडिकेटर देखा जाए तो ये आई सिक्योरिटी नेगेटिव है, एनएससी का कारोबार अच्छा पॉजिटिव हुआ है। और देखिए अगर आप लॉन्ग टर्म का व्यू देखें, जब भी इसका डायरेक्शन चलता है तो यूनि डायरेक्शन चलता है, यहाँ से डाउन चल रहा है तो डाउन चल रहा है, यहाँ से ऊपर चल रहा है तो अब ऊपर चल रहा है। मार्केट के साथ में एक डायरेक्ट कोऑर्डिनेशन रहता है, पर as a net result market पिछले तीन सालों में करीब करीब बीस परसेंट रिटर्न दे चुका है। आपका आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने कुछ रिटर्न, तो आपको थोड़ा सा देखना है, गिरते टाइम ज़्यादा कोरिलेट करता है, उठते टाइम इतना कोरिलेट नहीं करता है इस तरह की, तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक बात है। आईसीआईसीआई सिक्योरिटी की अगर आप अगर बात करें आगे, हम इसको खरीदने की सलाह नहीं देंगे। अगर आपको एग्जिट अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो आप 540 के आसपास इसमें से एग्जिट कर लीजिएगा। जब भी कभी इसका प्राइस एग्जिट पे आए, बुलिंजर बैंड अभी बोल रहा है कि यहाँ पे हो सकता है मूवमेंट अप रहे, अगर मार्केट अप जाता है तो ये भी थोड़ा सा मूवमेंट अप जाएगा, आप इसको एग्जिट कर सकते हैं। हमारे चैनल का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव आपको एजुकेशन प्रोवाइड करना है ताकि आप कुछ डिसीजन अपने आप लेने के लिए तैयार हो जाए आगे फ्यूचर। उसके लिए हमने एजुकेशन वीडियो की प्लेलिस्ट बनाई हुई है जो चाहे आप देख सकते हैं। Trading lessons by Rakesh Jhunjhunwala, उनका इंटरव्यू का एक स्नैपशॉट डाला है और उसके बाद में कुछ लेसन्स ड्राइव हैं। और इसके अलावा अगर हम देखें इसका आईसीआईसीआई सिक्योरिटी का इक्विवेलेंट देखिए, जब गिरता है तो मैकडी कितना भयानक तरीके से गिरता है, ट्वेंटी पॉजिटिव से मैकडी करीब फिफ्टी फाइव नेगेटिव हो जाता है थोड़े ही दिनों में। तो ये एक अच्छा सेगमेंट नहीं है इतना डिस्टेबलाइज होने के लिए मार्केट। अगर कोई किसी को एवरेज करना है तो हम ये बता रहे हैं, हम ये रिकमेंडेशन नहीं कर रहे हैं। अगर किसी को खरीदना ही है तो इसके तीन लेवल जैसा हम हमेशा बताते हैं, आप खरीदने की कोशिश करेंगे तो पहला लेवल आपका रहेगा चार सौ का, दूसरा लेवल आपका रहेगा फोर हंड्रेड, थ्री हंड्रेड फिफ्टी का, और तीसरा लेवल जो लास्ट लेवल है आपका वो टू हंड्रेड एटी फाइव। इतने लेवल पर अगर आपको मिलते हैं तो ये आप खरीद सकते हैं, वरना इसके ऊपर के लेवल पर इसको खरीदने की जरूरत नहीं है। आईसीआईसीआई अगर बात करें।
तो जिन लोगों ने IPO में पैसा लगाया है, पैसा लगाया है, हम क्षमा चाहते हैं अगर आपकी फीलिंग हर्ट हो रही है, पर हमारे चैनल का ऑब्जेक्टिव यहाँ पर आपको एजुकेट करना है और आपको बताना है क्या हो सकता है। इसलिए हम बता रहे हैं कि आपका शायद पैसा फंस गया है, जितना जल्दी हो सके अपने लॉस को कंट्रोल करके इसको बाहर निकल जाइए। इसमें ऑपरेटर गेम चल, मार्केट जैसे अप जाता है तो कम अप जाते हैं इस तरह के स्टॉक पर, जब डाउन जाते हैं तो बहुत ज़्यादा डाउन जाते हैं, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखने वाली। अब इसका रेवेन्यू भी लोअर है, आप देखिए पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में इस क्वार्टर में केवल 2400 करोड़ है, पिछले क्वार्टर में 7427 करोड़ का रेवेन्यू था। तो ये थोड़ी सी आपको समझने वाली बात है कि यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है आगे। और अगर देखें इनका क्वेरी जो आपने पूछा है एलिनी जी कि किस प्राइस पर लिस्टिंग होगी, तो हमारे हिसाब से इसका प्राइस होना चाहिए 280 से 286 के आसपास की ट्रेड होनी चाहिए। पहली 15 मिनट का जो चार्ट होगा वो काफ़ी वॉलेटाइल होगा, तो आप समझ के रहिए, हो सकता है 306 310 तक भी जा सकता है, पर जो 15 मिनट के बाद स्टेबिलिटी एवरेज आएगा 280 से 280 के आसपास आना चाहिए। वो समय ही बताएगा, हम टाइम के हिसाब से वीडियो डालेंगे आपको, पर आपने हमसे क्वेश्चन पूछा है तो हम आपको बता रहे हैं कि लिस्टिंग प्राइस जो है 280 से 286 के एवरेज में होनी चाहिए, थोड़ा ऊपर नीचे तो जाता ही है। आईसीआईसीआई सिक्योरिटी हमारी तरफ से रिकमेंडेशन नहीं है परचेज करने के लिए, पर आपने अगर पूछा है तो हमने लेवल बता दिए हैं उसके लिए। और ANGEL BROKING का हमें लॉन्ग टर्म के लिए इसका ग्रोथ ग्रोथ थोड़ा डाउन ही लग रहा है, तो अभी आप इसको अवॉइड कीजिए इतने प्राइस पर, क्योंकि इनकी लिस्टिंग जो हुई है उन्होंने प्राइस जो सेट किया है IPO में वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम के साथ में सेट किया है, उतना प्रीमियम नहीं पर नीचे आता है, हो सकता है तब आप इसको लोअर लेवल पर खरीद सकें, पर अभी के लिए आप इसको हम मिस करने की सलाह देंगे, तो आप अवॉइड कर सकते हैं पोर्टफोलियो में। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक बटन दबाना, और अगर कोई फीडबैक है तो कमेंट सेक्शन में डालना। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।